हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मैं चैनल आज मैं बनाने जा रहे हूं बहुत ही सिंपल टेश्टी एंड हेल्दी दाल यह न्यूट्रियंट्स से भरपूर है इस टाइम में हमें न्यूट्रियंट्स फूड की जरूरत बहुत जादा है तो चले देखते हैं इसे बनाने का प्रो चुर्की दाला हफ कप और चना दाल हाफ कप सभी दालों को मीक्स करकर दो लेंगे अब इसे दस से पंद्रा मिनट के लिए पानी में भीगो कर रख देंगे इससे दाल जल्दी और अच्छी तरह से पक जाती हैं दाल में डालने के लिए हम सारी तरह के बेज़िटेबल्स पटल, कचकेला, गाजर, चुकंदर, लौकी या फिर आपके पास जिस तरह के बेज़िटेबल्स एवेलेबल हो वो भी ले सकते हैं आप अपने इच्छा अनुसार बेज़िटेबल्स एड़ कर सकते हैं अरी बेज़िटेबल्स को हम लोग अच्छी तरह से दो कर साफ कर ल वाटर और वान स्पून हल्दी पॉडर और वान स्पून नमक अब इसे दस से बारा मिनट के लिए स्टीम देंगे इस बीच हम दाल में तलका लगाने के लिए सारी चीजों की तियारी कर लेंगे दो मिडियम साइज प्याज दो टेमेटों बारिक कटी हुई आठ से दस कली लहसन बारिक कटी हुई हाफ इंच अधरक घीसा हुई जीरा वान स्पून दो लॉंग दालचिनी एक टुकडा तीन चार तेज पत्र हरी मेर्च शाबूत और कुछ बारिक कटी हुई लाल मेर्च अब काश्मिरी मेर्च पावडर वान स्पून बटर गाश अन कर लेंगे कड़ाई में डालेंगे बड़ी दो चमच घी अब उसमें एड करेंगे हाफ टीश्पून हींग और चारे मसाले अब उसे अच्छी तरह से भून लेंगे अब इसमें एड करेंगे हम लहसन लहसन को ब्राउन होने चलाते हुए भून लेंगे लहसन भूनकर ब्राउन हो गया है अब इसमें हम एड करेंगे प्याज फ्लेम को मेडियम में रखते हुए प्याज को ब्राउन होने तक भूनेंगे प्याज भूनकर ब्राउन होने लगा हैं अब इसमें हम एड करेंगे बारी कटी हुई टमाटर टमाटर डालकर एक दो मिनट के लिए हम चलाते हुई भूल लेंगे जिससे कि वो सॉफ्ट हो जाए और अच्छी तरह से सारी चीजे मीक्स हो जाएं इसमें हम डाल देंगे अद्रक और वान स्पून करी पाउडर करी पाउडर आप कोई सभी यूज कर सकते हैं जो आम तोर पे आप सबजी बनाने के टायमें यूज करते हैं अब इसमें हम एड करेंगे कूक किया हुआ दाल एक दो मिनट के लिए चलाते हुए अच्छी तरह से मीक्स कर लेंगे गैस आफ कर देंगे अर इसे लीड कवर कर छोड़ देंगे अब इसमें हम मीर्च का तड़का लगाएंगे वान स्पून घी डाल कर ग्रीन चिली रेड चिली डाल कर थोड़ी देर के लिए इसे चला लेंगे अब इसमें हम एड़ करेंगे कास्मेरी मिर्च पाउडर कास्मेरी मिर्च से बहुत अच्छी तरह से इसमें कलर आ जाता है गैश आफ कर देंगे अब इसमें हम डालेंगे दो से तीन चमच पानी इसमें पानी डाल देने से यह दाल में बहुत अच्छी तरह से properly मीख्स हो जाता है अब हम दाल को कैश्टरोल में ट्रांसपर कर लेंगे अब इसमें हम मीर्च का तर्का डाल देंगे यह दाल अब सर्फ करनी के लिए तैयार है दाल सर्फ करने वक्त हम इसमें उपर से बटर डालेंगे और बारी कटी हुई धन्यपत्ती डाल कर सर्फ करेंगे ये रोटी, परटा, नान, फ्राइड राइस किसी के साथ भी आप ये दाल को सर्फ कर सकते हैं अब एक बर ये जरूर बना कर ट्राइ किजिए, सभी को बहुत पशंद आएगी इसी तरह का टेश्टी एंड हेल्दी रेसिपी बनाने के लिए मेरे चनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले थैंक यू फर वाचिंग माई वीडियो